लेमरा न्यूज आज ही सब्सक्राइब करें लेमरा न्यूज और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा अंदोलन के मुखे हमारे साथ मौझूद है ईसर लिमरा नीज में आपका स्वागत है जो बहुत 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 शुक्री आपका जी सरकार की सब्धार बताएगी कि सुना दिन होने को हैं यह जो भाई यहां बैठे हैं ना यहां पर उत्तर प्रदेश के यह बीस साल से यही ल यही MSP के लिए बहुत बच्चे थे उस समय बहुत छोटे छोटे थे जो आथ खड़े हो गए इनके बाबा ने किया था पिता ने किया था यही MSP के लिए यही धान के लिए और जब नहीं हुआ और वही अंदोलन था जिसमें एक मुख्यमंत्री को छोड़ना पड़ा था रा गैरंटी चाहिए कांटे भी लगए तो हमां दलाल आ गए हमें चाहिए गैरंटी के इससे कम कोई खरीदेगा तो जेल जाएगा धान हो गयो हो आज हमारा गयों जो है साड़े पंदा सो का बजार में जा रहा है जब आ जाएगा 16,700 आ जाएगा हमें चाहिए जो सरकारी ले से कम बिकेगा नहीं धान जो है जीरी बोलो मुंजी बोलो से कम बिकेगा नहीं जो यह गुड़ा भाग लगा के बताते हैं उसके लिए क्या कहेंगे जो जी किस तरीके से गुड़ा भाग लगा के किसानों को लाली पॉप दे देते हैं कि हम देखे देखे ऐसा है कि पहले बौन जाता है तो वकील जीट के आ जाता है क्योंकि दूस्ता अभी बहस नहीं कर पाता में चीज तो यह है कि आज जो यह कहते हैं कि हमने में में ज्यादा खरीद करी उनसे पूछो कहा की करी तीन सो लाग साड़े तीन सो लाग मेट्रिक तन तो उत्तर परेश का होता है उसम पंजाब और हर्याना को भी जरूरत है उत्तर प्रदेश को भी जरूरत है उत्राखंड को भी जरूरत है अब सितार गंज के लोग जो यहां खड़े हैं यह जो धान लगाते हैं उनका बेतना नहीं है क्या उनको उनका ग्यारा सो में जा रहा है रुदरपुर में ग्यारा सो म हम खरीद रहे हैं पिटले बाद से ज्यादा खरीद की उनसे पूछो न कि आज शाजापुर में 600 मंडियां 600 ट्रेक्रेटर्य वहां खड़ी हैं उनसे पूछो किसकी खरीदी तो बोलना अलग बात है आंकरों से मेरा पेट नहीं भरता ना देश का पेट भरता है अगर किसान भी आंकरे देदे कि हम तुम्हें इतना पैदावार दे रहें तुम खालो और देना तो देश आदा भूका रहा जाए किसान फसल देता है अपना गहूं देता है चना देता है आपको खाने को देता है तो आप खुराक देता तो खाते हो ना वैसे ही हमें आंकरे मत दो असल करके दवाने की कोसिस की गई है लेकिन इस बार का आंदोलन क्या सरकार को मुसीबत बनने वाला है देखो आंदोलन कोई भी हो आदमी बाहर तब निकलता है जब मोदी जी का नाम नहीं सुना था तभी हमने 20 साल पहले आंदोलन किया था और जीत के आये थे मैंने का रादनाथ सकता था पर बात यह नहीं के जब ही असरकार आया का बात कै बात यह है कि आज हमारे जोग्यावान पीडी है वो खेती नहीं करना चारी खेती घाटे का सौरब द़ dazu नहीं यही चीज़ मनमुन सिंग सरकार से कहते थे हमारे अंदोलन उनकी टाइम भी थे हमारे अंदोलन मायवदी के समय भी थे जब इनको 2009 के अंदर 2009 में 165 पे कुईंटल के हिसाब से गंदा का रेट था हमने का कि चीनी का रेट महंगा हो गया तो 255-207 का चीनी का रेट हम मिलिया सुप्रीम कोट ने का था एक सुसाइटी में एक रेट एक मिल में एक रेट तो चालिस घंटे बैठने के बाद ठंड में 15-16 दिसंबर में बारिश हो गई थी लगनाव बैठ के आया थी जबके मायवदी किया तीन घंटे में लाटी चार्ज करके अंदोलन खतम हो राता था तो किसान तो अंदोलन करता है तब जब उसकी सुनवाई नहीं होती अब आज इनका इस बारी धान में मोदी जीन अगर नहीं ये बिल लाए होते ना तो शहरी अंदोलन भी होता बिल जो लेके आए उनने कहा तुमारी किसमत बदल जाएगी तुमारी बेडिया हमने काट द उकली काटी है और हम तो प्यास जब से पैदा हो है तब से खारें नासिक हा महाराषट्रा का वहां से बीडीया लगी कैसे आ रहा हम तो सेब काने कश्मीर का जब से पैदा हुए हैं उनकी बेडिया लगी जी कैसे आ गया मोधी जी यह क्या बाते कर रहे हो और आज अगर आप में कह दिया कि बेडिया कट गई जहां चाहें ले जाओ पूरे देश में आज इनका पूछोना अगर इनका धान ग्याना सो का बेच के आए हैं तो बेडि को लाए हैं बड़ी सीधी है कि जो इनके जो है उजोग पती हैं और जो बड़े पूंजी पती हैं उनको लगा कि करोना में हमारी चीजें ने बिक रहे हैं आपने के पास पैसा नहीं है अदानी हो अंबानी हो गॉड्रेज हो या जितने भी हैं आई टी सी हो वालमार्ट हो बाहर के हो अंदर के हो सब को लगा खुराक तो सब खाते ही हैं ऐसा क्यों ना करें कि सब चीज के अंदर अपना सबती यार उन से के दो आगे के लिए यूनियन के एकता के लगें इनारे बोल दिना उनको यह यह शराज़त नहीं होनी चीए हैं बिल्कुल हम अपना जहें मच दो रहें लोगों को तो एकता का नारा के बन देखिए जब इन लों को लगा कि यह यह जो हो रहा है काम हमारी गाडिया ने भिक रही ट्रेक्टर ने भिक रहे फला ने भिक रहे और कपड़ा रधा ने बिक रहा है थे य हुराक तो लोग खाते ही हैं उसमें घूछ जा जाओ और जित्ना चाहे होडिंग कर लो काला बज़ारी कर लो पर करनी पाओगे तीन बड़ा साथ लग जाएगा तो पहले तीन बड़ा साथ को खतम करो तो एक्ट आगया तीन बड़ा साथ करने का फिर उनको आ गया कि नहीं हमें सस्ता लेना है तो ट्रेडर को ले लो कोई भी आके खरीद ले वान नेशन वान मार्किट मैंने कहा ना उसमें फिर अगर आपको पैसे तीन दिन में ना मिले तीन दिन मतलब सेक्रेटेटे संट्रेम मिला कि पांदेन हो गए अगर ना मिले आपको तो कहां जाओगे बुले नहीं SDM के पास जाओगे अरे जबकि अडानी अवानी के सामने तो मंतरी खड़े होते SDM के क्या उकाते तो बुलें नहीं नहीं SDM के पास SDM के अपील DM के पास अरे हम पांट दिन के बदले हम जो गन्ना किसान है चौदा दिन में पेमिंट देना है नहीं मिलता है तो कहां कोट वीम सिंग जाता है 25 साल से कोट से लेकर आता है अब तुम कोट जाने के मना कर दोगे तो कैसे काम चलेगा अब उनका कहना है कि भई कांट्रेक्ट फार्मिंग ले आए अरे छोटा किसान जो है धाई एकड़ का है 86 फिस्ती लोग ढाये करके हैं उनके पास कहां साधने बहाँ जाने का बोले इनके लिए तुम कॉंट्रेक्ट लेकर आये हैं आप इसमें कॉंट्रेक्ट करें अब कॉंट्रेक्ट के दो घाटे हैं पहला घाटा तो यह है कि जिसके बाट धायड़ एकड़ है अलोग कह भी अपनी खेट में तो मजदूरी करोगे मैं इस बात से सहमत नहीं हो क्योंकि जो बड़ा आदमी है एक लाख एकड़ दस आदमी के साथ बड़ी मशीनरी के साथ निपता देता है अमेरिका में न्यूजिलेंड में आउस्ट्रेलिया में एक लाख एकड़ और एक लाख होती है उसी में से उगाता है अपने पश्रों को करता है दूद करता अपने साथ से निकाल लेता हो चालिस सदार लोग बेघर हो जाएंगे उनके पास काम नहीं रहेगा अगर आप एक लाख दिया और पूरे देश में अगर आ गया ये तो आट दस करोड रूपे आट दस क रोड हो जाएंगे तो क्या होगा पैसा भी आएगा तो आदमी क्या कर लेगा ये बात समझ में नहीं आती देश के मुखिया को कौन रहा है यह यह चीज़े कौन बोल रहा हो तो हम बोल रहे ना भी आपको जो लोग गए कौन बोल रहा यह बात सुन दो उसके बाद मैं सब्सक्राइब क कि हम लेकर आएं थर्च साल से इंग रएक साल से इनका अग्रीवन्ट होता है • सौसैटीे के माध्यम से सोसाइटी के मार्दम से होता है और फॉरम सी का अग्रिमेंट होता है जिसको मैं सुप्रीम कोट से महर लगवाई है तब दिदली का रेट नहीं लखनाओ का रेट मिलता है वन्ना एक एकड़ अगर हम हार जाते पस्तों भी केस लगा था तो इनको चार चार लाग रबे वाप करता है यह कांट्रैक्स है तो हम हार चुके ना जो चीज हमें लूट रही इतने साल से हम उसी को लेकर आजाए तो यह जो चीजे आई हैं यह आई हैं कोपरेट के लिए और कोपरेट जो है आज आप बताओ ना 14 करोड किसान एक अठा कहते हैं कि हमें यह बिलने ही चाहिए और 14 जोग पती कहते हैं हमें चाहिए तो मोदी जी 14 की बात मानते है 14 करोड की नहीं तो क्या माने उसको यही माने ना जो जहाज आए थे मोदी जी के इलेक्शन में दो दो जहाज चलते थे वो वी एम सिंग गाजी पूर बॉर्डर यह लोग तो नहीं देते थे ना वो तो यह लोग आए हैं दिली मेरी तबियत खराब है तब भी मुझे आना पड़ेगा लेंदेन चलता है तो मोदी जी का भी है ना इलेक्शन में मरत कर यह मरत करने हैं कर रहे हैं पर हमारे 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 जो है किसान जो है डटा हुआ है हमारा उत्तर प्रदेश का उत्राख हो हमें गैरनिटी चैए कि आपके माद्य हमेंसे बताना चाहूंगा आपके उसको यह मैस्पीक देने को तेयार हैं हमारी लड़ाई यह नियां है यह लागू रहे वो पंजाब HARYAN ने का कि लागू रहे कि उनको तू मिलती है मैस्पी हमें गैरनिटी चैए कि जो मुल इमस पिए पिर अभि yam API से कम कोई खरीदे गा तो जेएल जाएगा क्यों अबी क्या होती है न्यूनत्म छंब्ब कि यूदर की है न्यू कि डीजल की इस किहागत अब खाट की है लागत आपकी हौड़ी की है लागत आपकी कीट नाशक एंगे लागत आपकी मिनिमम् लेबर की है दिन्सष already डिये लेबर अप सब्सक्राइब पर लेबत हो तो पकुष जो बन कर देंगे तो इन चीजों के उपर इसने सरकार तैह करती है ऐसी आदaboutर पर हम जो हैं खरीदते हैं हम सरकार के द्वारा रेट खरीदते हैं रेट पर खरीदते हैं तो उसके आधार पर जो सरकार हमारा बनाती है हमें वो क्यों ना मिले जो इससे कम ले जिल जाए उससे जाना मिलना चाहिए ना किसको मिलना जादा 1868 धान का रेट है पी आर 126 जो है मोटा धान बताओ किसको मिलना रहे अरे 1121 भी 1800 जा रहे 1509 भी कम जा रहे 22 बी कम जा रहे तो हम क्यों नहीं खड़े होंगे तो अब माना जाए कि कुल मेला के मोदी सरकाय के लिए अब ये बहुत बड़ी चुनोती सामने आ चुकी है जो देश का सारा किसान अब एक हो चुका है उनके से लाओं देखी ऐसा है पेले हमने 4 साल घूमने के बाद किसानों को खड़े होने की बात करी ये तो हमारे जब साथी हैं भाई हैं बच्चिस पच्चिस साल पुराने साथी हैं इनके साथ तो ये भोग सिंग खड़े हैं इनके साथ तो हमने पत्थर धोई ते श्रादा नदी में आप सबके हर्देव खड़े हैं सबके आपके साथ सबके पत्थर धोई ते में श्रादा किया है बीजबोया है आज उसका फुटाओ हो रहा है और फुटाओ ऐसा है कि फसल अभी आनी है और फसल काटेंगे फसल आएगी हमारी जब हमारी सरकार बनेगी वो फसल होगी और फसल काटके सबका फाइदा कराया जाएगा सरकार भी यह बनाएंगे क्योंकि नाएक तो हमी प्लानिंग क्या पूरा है पत्यस साल की प्लाइनिंग है उत्तर प्रदेश में सदकार 2022 में किसानों की बनेगी उसमें ना कुर्मी ना ठाकुर ना ब्रहमन ना सदार ना ठाकुर ना उसमें गुजर ना सेनी ना त्यागी ना जाक केवल किसान केवल किसान किसानों की सरकार बनेगी सुना आपने किस तरीके से बेबाकी से अपनी पूरी राय रखी है और एक बड़ी बारी की से मोदी सरकार को उनके कानों तक ये बात पहुँचे किस तरीके से किसान अपना खेतों में खून पसीना एक करके आज इस मुकाम पर खड़ा होता है लेकिन आज अफसोस की बात है कि केंदर सरकार ने तमाम किसानों को लाइन में लगा के रख दिया लेकिन किसान भी पीछे हटने वाली नहीं है कुल में लाके कहा जाए कि देश का अंड़ दाता अब मौजुदा सरकार के खिलाफ लाम बंद हो चुका है और मौजी सरकार को ये अब तक की सबसे बड़ी चुनोती का सामना करना पासकता है इस समय उत्ता परदेश की बाड़र दिल्ली के घाजी पर बाड़र से अपने सहोगी एहसान खान के साथ इंतियाज चिस्ती दिल्ली लिमरा निउस